हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल Cooking Hix पे आपका फिर से स्वागत है। आज हम आपके साथ बहुत ही टेस्टी सब्जी शेयर करने वाले हैं, तो चलिए हम इसे फटाफट बनाते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले एक बैंगन लिए हैं और यहाँ पे कद्दू के पत्ते। तो यहाँ पे कद्दू के पत्ते को हमें अच्छी तरह से पहले फ्रेश कर लेना है, पानी से दो तीन पानी वॉश करके, और उसके बाद इसे हमें छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेनी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही बारीक हमें तोड़ लेनी है, यानी कट कर लेनी है। और यहाँ पे हम बैंगन, आप बैंगन की जगह घिउरा भी ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे बैंगन लिए हैं, तो बैंगन को हम अच्छी तरह से महीन बारीक कट कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से फिर हम वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पे अब हम आपको मसाले भी दिखा देते हैं। तो यहाँ पे हम दो चम्मच हम यहाँ पे लिए हैं पीली वाली सरसों। आप दो चम्मच से कम भी ले सकते हैं, यानी क्वांटिटी के ऊपर निर्भर करता है। और यहाँ पे लाल मिर्च और लहसुन की दस से बारह कलियाँ। तो इन्हें हम अच्छी तरह से मिक्सी जार में रखेंगे और इसका हम पेस्ट तैयार करेंगे। तो इसमें हम पानी ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम इसका पेस्ट तैयार कर लिए हैं। तो इसे हम साइड करते हैं और एक कढ़ाई में हम तेल ऐड करेंगे। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगी तो हम इसमें एक चम्मच मेथी के दाने ऐड करेंगे और यहाँ पे दो सूखी लाल मिर्च। इसे हम कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे, यानी इसका थोड़ा कलर चेंज हो जाए। तो हम इसमें सबसे पहले बैंगन को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमें बैंगन को चलाते हुए अच्छी तरह से हमें इसे सॉफ्ट करनी होगी, यानी अच्छी तरह से ये कुक हो जाए हमें बैंगन, तब तक इसे कुक करना है। तो इसे फ्राई होने में लगभग तीन से चार मिनट लग जाते हैं। तो ये लीजिए, बैंगन काफ़ी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले का पेस्ट और यहाँ पे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच छोटी चम्मच से कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे नमक स्वाद अनुसार। तो हम यहाँ पे एक चम्मच नमक ऐड किए हैं और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
और यहाँ पे गैस का फ्लेम लो करके पाँच से छः मिनट के लिए मसाले को हमें अच्छी तरह से रोस्ट करना है। ये देखिए मसाले के ऊपर जब तेल हमें दिखने लगे तो आप समझ जाइए कि मसाले बहुत अच्छी तरह से कुक हो चुकी है, यानी फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें बाकी के जो सामग्री है उसे आप ऐड कर दें। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा मसाले और अच्छा से भून लेते हैं और बैंगन को है थोड़ा सा छन्नी से ही मिक्स कर देंगे मसाले के साथ। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे kaddu k patte। इसका आप साग बनाएं या फिर सब्जी बनाएं, ये काफ़ी टेस्टी लगती है। या फिर आप इसका चटनी बनाएं, तो हम इसका चटनी का भी रेसिपी बहुत जल्द अपलोड करने वाले हैं। और हम इसे अच्छी तरह से अब हम मिक्स करेंगे। अगर आपने कभी भी कद्दू के पत्ते को सब्जी बनाए हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर नहीं बनाए हैं तो प्लीज़ आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा। और यहाँ पे देखिए इसे चलाते हुए लगभग एक से दो मिनट हो चुके हैं। इसमें से पानी आने लगा है, यानी जो पत्ते हैं वो अपना जूस छोड़ दिए हैं। तो अब हम आप इसे कवर कर दें और दो से तीन मिनट के बाद ऐसे आप चलाते रहें। थोड़ा गैस का फ्लेम यहाँ पे आप लो कर दें ताकि अच्छी तरह से जो पत्ते हैं वो सॉफ्ट हो जाए। और आप इसे मिक्स करते रहें। तो यहाँ पे हमें तब तक इसे कुक करना है जब तक इसमें का जो पानी है वो अच्छी तरह से ड्राई नहीं हो जाए। तो यहाँ पे हमें पानी को अच्छी तरह से ड्राई करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे इसके ऊपर तेल भी हमें दिख रही है, यानी बहुत अच्छी तरह से ये कुक हो गई है, लेकिन ये अलग-अलग से दिख रहे हैं। तो एक काम करते हैं हम, जिससे हम दाल मथते हैं, मथनी होती है, उससे आप इसे थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं। जो बैंगन और साग है वो अच्छी तरह से आपस में मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे इस तरीके से लेकर और एक से दो मिनट के लिए ऐसे करेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी और ये सॉफ्ट भी बन जाएगी। तो ये लीजिए, हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर दिए हैं। ये देखिए कितना ये चिकना लगने लगा, दिखने में सॉफ्ट भी।
और ये बहुत अच्छी तरह से ड्राई भी हो चुकी है। तो ये अब साग या फिर आप इसे सब्जी कहें तो ये बन के तैयार है। अब आप इसे अपने मनपसंद चावल रोटी के साथ खा सकते हैं। ये काफ़ी टेस्टी लगती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, हेल्दी भी है। तो ये लीजिए, हमने तैयार कर दिया बहुत जल्द बनाकर। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watch.